नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी के बाद दी एक और नई अपडेट। केंद्रीय कर्मचारियों के 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर आ गई है बड़ी अपडेट। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएँगे कि केंद्र सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कब कर्मचारियों के खाते में डालने जा रही है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आप कर्मचारी हैं तो फिर ये खबर आपके लिए बड़ी ही खास रहने वाली है। दरअसल हाल ही में सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों के महँगाई भत्ते और पेंशनर्स की महँगाई राहत में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, जिसके चलते अब महँगाई भत्ता पचास प्रतिशत हो गया है। दोस्तों, केंद्र सरकार में एक करोड़ से अधिक केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों को बड़ी खुशखबरी मिली है। हालाँकि सरकार ने कोरोना काल के दौरान रोके गई 18 प्रतिशत डी एरियर को लेकर कोई बात नहीं की। पिछले साल राष्ट्रीय परिषद स्टाफ साइड की बैठक में अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ के महासचिव श्री कुमार ने इस मुद्दे को उठाया भी था। स्टाफ साइड का प्रतिनिधित्व करते हुए श्री कुमार ने डीओपीटी के सचिव से आग्रह किया कि 18 महीने के बकाया डी एरियर का पैसा कर्मचारियों और पेंशनर्स को दे दिया जाना चाहिए। कोरोना काल में केंद्र सरकार ने कर्मचारी का उक्त भुगतान रोककर चौंतीस हजार चार सौ दो दशमलव तीन दो करोड़ रुपए बचा लिए थे। अब कोरोना का समय खत्म हो चुका है तो 18 महीने के बकाया डी एरियर का पैसा भी कर्मचारियों के खाते में डाला जाना चाहिए। केंद्र सरकार के कर्मचारी और पेंशनर्स कोरोना काल में रोके गए 18 महीने के बकाया डी एरियर के भुगतान को लेकर लंबे समय से मांग कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने बजट सत्र में यह बात मानी थी कि डीए की बकाया राशि जारी करने के लिए कई कर्मचारी संगठनों की ओर से आवेदन मिले हैं। हालाँकि अभी तक इस पर कोई ठोस भरोसा नहीं अपनाया गया। मतलब केंद्र सरकार अपने कर्मचारियों को चौंतीस हजार करोड़ से अधिक डी और डीआर राशि का भुगतान नहीं करेगी। बजट सत्र के दौरान वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा है कि अभी भी केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा एफआरबी अधिनियम में दर्शाए स्तर से दोगुने से अधिक चल रहा है। ऐसे में डी और डीआर का एरियर देना संभव नहीं है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।